क्वांटम यांत्रिकी की अवधारणाएं। तो क्वांटम यांत्रिकी में बताया गया कि कोई भी तंत्र है उसको तरंग फलन के रूप में व्यवस्थित किया जा सकता है, यानी कि तरंग फलन के रूप में दर्शाया जा सकता है। यानी कि किसी भी भौतिक तंत्र का कोई न कोई तरंग फलन दिया जा सकता है और इस तरंग का अवकलन समाकलन किया जा सकता है। जैसे आप इसका d अपॉन डी एक्स कर दो तो इसको, या फिर d square upon d x की स्क्वायर, यानी कि अवकलन कर सकते हो, यानी कि d upon d x I कर दो तो इसका अवकलन हो जाएगा। इसको बोला जाता है, इस अवकलन को फर्स्ट डेरिवेटिव कहा जाता है, इसको कहा जाता है फर्स्ट डेरिवेटिव। और d square upon d x की स्क्वायर इस प्रकार से अवकलन कर दिया जाए तो इसे कहा जाता है, इस प्रकार के अवकलन को कहा जाता है सेकंड डेरिवेटिव, इसे कहा जाता है सेकंड डेरिवेटिव। इसी प्रकार से d three upon d x की थ्री, यानी कि इसको अवकलित या समाकलित किया जा सकता है। और इसके बाद में ये है कि स्वीकार्य कोई तरंग फलन है, स्वीकार्य तरंग फलन के लिए कोई भी तरंग फलन स्वीकार्य होगा या नहीं होगा, इसके लिए आप ऐसे ध्यान रखो कि स्वीकार्य तरंग फलन है, यानी कि स्वीकार्य तरंग फलन का मतलब वेल बिहेव्ड, यानी कि जिसका व्यवहार क्या हो, अच्छा हो, वेल बिहेव्ड तरंग फलन। स्वीकार्य तरंग फलन के लिए क्या क्या गुण होने चाहिए कि तरंग फलन कंटिन्यूस होना चाहिए। तरंग फलन कैसा होना चाहिए? कंटिन्यूस। कंटिन्यूस का मतलब है लगातार होना चाहिए, यानी कि बीच में टूटा फूटा नहीं होना चाहिए, यानी कि किसी आर के लिए साई का कोई ना कोई मान होना चाहिए, यानी कि इस प्रकार का होना चाहिए कंटिन्यू। तो ये ऐसा स्वीकार्य है। यदि ऐसा हो जाए तरंग फलन बीच में से कट ही गया तो साई किसी आर के लिए तरंग फलन का मान है ही नहीं यहाँ पर, तो ये ऐसा अस्वीकार्य है, नॉन एक्सेप्ट एक्सेप्टेबल है, इसको अस्वीकार कर देंगे। ये क्या ऐसा क्या है, कंटिन्यूस होगा, वो स्वीकार्य है। साई फाइनाइट वैल्यू होनी चाहिए, फाइनाइट वैल्यू होनी चाहिए, यानी कि कहीं पर अनंत मान नहीं आना चाहिए, साई का मान, साई का मान अनंत नहीं आना चाहिए, फाइनाइट वैल्यू होनी चाहिए। यानी फाइनाइट वैल्यू का मतलब है कोई एक निश्चित मान होना चाहिए। इसके अलावा कंटिन्यूस, फाइनाइट वैल्यू और तरंग फलन पर सामान्यीकृत होना चाहिए। पर सामान्यीकृत का अर्थ क्या होता है? यानी कि नॉर्मलाइज्ड होना चाहिए। नॉर्मलाइज्ड उसे कहा जाता है। कोई भी तरंग फलन नॉर्मलाइज्ड है, इसका मतलब क्या है कि इसे कि माइनस अनंत से प्लस अनंत साई स्टार साई डीटो का मान क्या आना चाहिए? एक आना चाहिए। यदि कोई तरंग फलन इस शर्त की पालना करता है तो वह परसामान्यीकृत तरंग फलन कहा जाता है, और यदि कोई इस शर्त की पालना नहीं करता है तो वो प्रसामान्यीकृत तरंग फलन नहीं है। यानी प्रसामान्यीकृत तरंग फलन के लिए कुछ, और ये साई स्टार क्या होता है? इससे साई का कॉम्प्लेक्स कंजुगेट कहा जाता है। साई का कॉम्प्लेक्स कंजुगेट, कॉम्प्लेक्स कंजुगेट कैसे प्राप्त किया जाता है? यदि आयोटा को, आयोटा को माइनस आयोटा से रिप्लेस कर दिया जाता है, यदि आयोटा को माइनस आयोटा से रिप्लेस कर दिया जाता है तो जो तरंग फलन अब नया बन जाता है उसको क्या कहा जाता है? साई स्टार। इसे साई का एडजॉइंट कहा जाता है। और नॉर्मलाइज्ड के लिए शर्तें की पालना होनी चाहिए। कोई भी स्वीकार्य यानी कि वेल बिहेव्ड एक्सेप्टेबल कोई तरंग फलन है, इसके अंदर ये मान होने चाहिए, कंटिन्यूस होना चाहिए, फाइनाइट वैल्यू होना चाहिए, नॉर्मलाइज्ड होना चाहिए। इसके अलावा सिंगल वैल्यूड होना चाहिए। सिंगल वैल्यूड ऐसा नहीं होना चाहिए कहीं पर कि किसी एक आर के लिए साई की मान की कई वैल्यू आ जाए, इस प्रकार का ग्राफ आ जाए। तो जैसे मान लो इस आर पर देख रही हैं अपने, इस आर पर साई के मान तो क्या आ गए, एक दो तीन, ऐसे मान नहीं आना चाहिए। ऐसे साई है वो अस्वीकार्य है, यानी कि इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते, अस्वीकार्य है, ये वेल बिहेव्ड नहीं है। तो यानी कि सिंगल वैल्यू होनी चाहिए। तो सबसे पहले अपने बात करें कैसी होना चाहिए, सिंगल वैल्यूड होना चाहिए, सिंगल वैल्यू वाला होना चाहिए, कंटिन्यूस लगातार होना चाहिए, फाइनाइट वैल्यू होनी चाहिए। फाइनाइट वैल्यू का अर्थ है अंत नहीं होना चाहिए। फाइनाइट वैल्यू जीरो हो सकती है, ये ध्यान देना, फाइनाइट वैल्यू जीरो हो सकती है लेकिन अनंत नहीं होनी चाहिए। नॉर्मलाइज्ड होना चाहिए, शर्त की पालना करनी चाहिए। इसके अलावा हर्मिशियन सॉरी इसके अलावा आइगेन फलन होना चाहिए। आइगेन फलन क्या होता है? आइगेन फलन आइगेन फलन के बारे में ये कहा जाता है कि यदि कोई भी तरंग फलन है, यदि कोई तरंग फलन है उस पर कोई संकारक संकारित कर दिया जाए, कोई संकारक लगा दिया जाए, ये कोई तरंग फलन है, तरंग फलन पर कोई संकारक लगा दिया, तरंग फलन मान लो कि कोई फाई है, तरंग फलन है, तरंग फलन पर कोई संकारक लगा दिया जाए तो कोई संख्यात्मक मान प्राप्त होना चाहिए, कोई संख्यात्मक मान प्राप्त हो जाए और वही तरंग फलन प्राप्त हो जाए, वही तरंग फलन प्राप्त हो जाए, तो इस प्रकार के तरंग फलन को आइगेन फलन कहा जाता है। तो इस प्रकार के तरंग फलन को आइगेन फलन कहेंगे। इस प्रकार के तरंग फलन को क्या कहेंगे? आइगेन तरंग फलन कहेंगे। और इस प्रकार से जो संख्यात्मक मान आता है उसको आइगेन वैल्यू कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? आइगेन वैल्यू कहा जाता है। और यानी दोबारा सुने, किसी संकारक पर, दोबारा सुने, किसी तरंग फलन पर कोई संकारक संकारित कर दिया जाए, जैसे मान लो ये कोई तरंग फलन पर था, इस पर कोई संकारक संकारित कर दिया गया तो कोई संख्यात्मक मान प्राप्त हो गया, साथ में वही तरंग फलन दोबारा से प्राप्त हो गया, तो इस प्रकार के तरंग फलन को आइगेन फलन कहा जाता है और इस संख्यात्मक मान को आइगेन मान कहा जाता है। और किस कोई भी स्वीकार्य तरंग फलन होने के लिए, यानी कोई स्वीकार्य तरंग फलन होने के लिए इस तरंग फलन का आइगेन फलन होना जरूरी है। आइगेन फलन नहीं होगा तो स्वीकार्य तरंग फलन नहीं होगा। साथ साथ कोई संख्यात्मक मान आइगेन फलन होगा तो कोई आइगेन वैल्यू भी होना जरूरी है। आइगेन फलन होगा तो कोई आइगेन वैल्यू अवश्य होगी। तो इन शर्तों की पालना होना जरूरी है, तभी उसको अपने स्वीकार्य तरंग फलन कहेंगे। इसके साथ साथ अपने क्वांटम यांत्रिकी के अंदर औसत वैल्यू भी ज्ञात की जा सकती है। औसत वैल्यू कैसे ज्ञात की जा सकती है? हम पढ़ रहे हैं क्वांटम यांत्रिकी के पोस्टुलेट्स क्या हैं, क्वांटम यांत्रिकी की अवधारणा क्या है। तो औसत मान ज्ञात करने के लिए औसत मान, औसत मान का मतलब एवरेज वैल्यू, एवरेज वैल्यू ज्ञात करने के लिए क्या होगा? औसत मान ज्ञात करने का तरीका होता है, जैसे मान लो किसी का औसत मान ज्ञात कर रही हैं, किसी ए का मान लो औसत मान ज्ञात कर रही हैं, तो औसत मान ज्ञात करने का तरीका क्या होता है, इस सूत्र के अंदर रखना पड़ेगा अपने को कि माइनस अनंत से प्लस अनंत साई स्टार साई डिटो अपॉन माइनस अनंत से प्लस अनंत साई स्टार साई डिटो। और जिसका भी औसत मान ज्ञात करनी है, जैसे मान लो ए का औसत मान ज्ञात कर रही है तो यहाँ पर ए का अपने को ए का ऑपरेटर लेना पड़ेगा। यदि इस शर्त इसके द्वारा अपने किसी का भी औसत मान ज्ञात किया जा सकता है, यानी कि औसत मान ज्ञात करने के लिए ये सूत्र अपने को काम लेना होगा। अब देखो जैसे कोई एग्जाम्पल लें अपने, जैसे अपने चाहते हैं कि संवेग का औसत मान निकालना, अपने संवेग यानी कि मोमेंटम, संवेग का औसत मान ज्ञात करना चाह रही है। संवेग का औसत मान, संवेग को अपने जैसे पी एक्स, पी एक सदिश राशि है तो एक्स दिशा में संवेग का औसत मान ज्ञात करना चाह रही हैं तो क्या होगा, बस कुछ नहीं, यहाँ पर पी लिख दो और यहाँ पर ऑपरेटर है वहाँ पर क्या लिख दो, पी लिख दो, तो पी का क्या हो जाएगा, औसत मान हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर लिख दिखाता हूँ आपको कि पी एक्स है उसका औसत मान ऐसे दर्शाने का तरीका होता है औसत मान को इस प्रकार से, या फिर इस प्रकार से भी बता सकती हो पी एक्स बार, ये भी औसत मान इस प्रकार से भी लिखने का होता है। बस कुछ नहीं, माइनस अनंत से प्लस अनंत, माइनस अनंत से प्लस अनंत, psi star psi ditto, x दिशा में है तो डी एक्स कह दो चाहिए, क्योंकि केवल अपने एक्स दिशा देख रहे हैं तो d x upon psi star psi ditto minus अनंत से प्लस अनंत, और पी, यहां पर पी का क्या लगाना पड़ेगा, अपने को ऑपरेटर लगाना पड़ेगा। यहां पर क्या लेना पड़ेगा, पी का कोई ऑपरेटर लेना पड़ेगा। और अपने जानते हैं पी का ऑपरेटर क्या होता है, पी एक्स बराबर क्या होता है, minus iota h cross del upon del x. ये क्या होता है, पी का ऑपरेटर होता है। तो इस पी की जगह रख दो, जगह रखने के बाद में इसका औसत मान क्या हो जाएगा, minus iota h cross del upon del x को इस पी की जगह रख दो बस। तो यदि ऐसा करते हैं तो इसको क्या से लिख सकते हैं कि P x is equal to minus अनंत से प्लस अनंत, P x is equal to minus अनंत से प्लस अनंत psi star psi d x upon psi star psi d x minus अनंत से प्लस अनंत और यहाँ पर क्या लिखना है, संवेग का संकारक और संवेग का संकारक क्या है, तो अपने ये जानते हैं कि संवेग का संकारक होता है minus iota H cross del upon del x, ये रख देंगे तो जो भी मान आएगा वो पी का औसत मान होगा। और इसको हल किया जाए तो ये पी का जो औसत वैल्यू आती है वो शून्य आती है। इसको हल करने पर जो भी औसत वैल्यू आती है, इसकी एक्सपेक्टेशन वैल्यू, औसत वैल्यू, एवरेज वैल्यू होती है वो पी एक्स, यानी कि संवेग की औसत वैल्यू क्या होती है, शून्य होती है। इसी प्रकार से अपने कुल ऊर्जा की औसत मान ज्ञात करना चाहते हैं अपने, जैसे मान लो अगला एग्जाम्पल अपने लें कुल ऊर्जा, कुल ऊर्जा का औसत मान क्या होगा, कुल ऊर्जा का औसत मान या एवरेज वैल्यू क्या होगी। कुल ऊर्जा होती है उसको ई से दर्शाते हैं, और कुल ऊर्जा का औसत मान निकालने के लिए कुल ऊर्जा का संकारक है, और कुल ऊर्जा का संकारक आप जानते हो कि हैमिल्टोनियन संकारक होता है, तो हैमिल्टोनियन संकारक यहाँ पर रख दो और बाकी साई स्टार साई डिटो और साई स्टार साई डिटो है, एच रख दो बस। तो फिर क्या होगा, एच का मान, एच का मान आप जानते हो कि एच बराबर क्या होता है, तो एच की वैल्यू आप सभी को विदित है कि एच हैमिल्टोनियन संकारक है जिसको कुल ऊर्जा को बताते हैं, और एच का मान होता है माइनस डेल की स्क्वायर एच की square upon eight pi square M plus V होता है। या फिर अपने इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, माइनस डेल की स्क्वायर एच कट की स्क्वायर अपॉन टू एम। ये तो एच सीधा है और ये एच कट है, एच कट कहो एच क्रॉस कहो की square upon two M plus V लिख देंगे अपने। इसमें से कोई सा भी लिख दो, और भी आगे हल किया जा सकता है इसको। तो इसमें से एच की जगह रख दोगे तो ऊर्जा का औसत मान आ जाएगा, टोटल ऊर्जा का, और ये ई टोटल का औसत मान क्या आ जाएगा, एच का मान रख दो बस, एच का मान ये रख दो, बाकी कोई चेंजिंग है नहीं। तो इसी जगह, इसी जगह मैं एच का मान रख रहा हूँ कि साई स्टार साई डी डिटो था यहाँ पर, यहाँ पर एच hemiltoniun operator था और hemiltoniun operator का मान रख रहा हूँ मैं, ये देखो, और ये यहाँ पर लिखा जा रहा है hemiltoniun operator का मान, और ये मान होता है कि माइनस डेल की स्क्वायर एच की square upon eight pi square M plus V. तो ये रख दोगे तो इसके बाद के अंदर इसको हल करोगे तो इसके भी एक्स औसत मान है या एवरेज मान है, कुल ऊर्जा का भी औसत मान एवरेज मान क्या आता है, शून्य आता है।
तो कुल ऊर्जा का औसत मान शून्य होता है। इसको ऊपर बार लगाकर भी दर्शा सकते हैं औसत मान को, एग्जाम में किसी प्रकार से आ जाए चाहे इसको इस प्रकार से भी दर्शाया जा सकता है, ई ई की पावर बार। इसको आप इस प्रकार से दर्शा सकते हो कि ई ई का हो, ई टी का हो, बार बराबर क्या है, जीरो, यानी एक्सपेक्टेशन वैल्यू है, उसको ऊपर बार लगाकर भी दर्शाने का चलन है।